जब हम लोग यहाँ एडमंटन आ गए और भैया जैसे हम लोगों ने गेट खोला ना भाई एयरपोर्ट पे बाहर आने के लिए ओ माय गॉड इतनी ठंड।
चलो guys good morning welcome back to our new vlog. So guys finally अभी मैंने मॉर्निंग रूटीन भी कर लिया और आज मैंने हेयर वॉश भी करे थे। सो फाइनली मैं रेडी हो गई हूँ तो चलो ब्रेकफास्ट करते हैं। मम्मा चाय बना रहे हो क्या?
हाँ चाय बना रहे हैं अदरक वाली।
अच्छा देखो अभी गाइस स्टार्ट हो गया मम्मा का चाय बनाना। तो, तो चाय मम्मा पीती हैं उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद है। और मम्मा यहाँ पे सभी के घर में ही क्या ये इलेक्ट्रॉनिक वाले गैस ही होते हैं। एंड मेरे को तो ये भी याद है कि जो हमारे इंडिया में गैस होते थे उन्हें हम लाइटर से जलाते थे या फिर उनका भी कुछ ऐसा ऑप्शन होता था हम टर्न करते थे और मतलब उनकी फ्लेम आती थी ऊपर। यहाँ पे सिर्फ वो रेड रेड दिखता है कि मतलब वो हीट हो रहा है लेकिन इंडिया में तो, तो फ्लेम वाला आता था।
यहाँ पे भी होते हैं वो सारे।
अच्छा यहाँ पे भी होते हैं।
हम्म ज़्यादातर ये चलता है इलेक्ट्रॉनिक।
हाँ गाइस मैंने तो मतलब ये चीज़ कभी एक्सपीरियंस नहीं करी थी इंडिया में मैंने कभी देखा भी नहीं था।
ये तो ये तो कॉइन वाला है एक इंडक्शन वाला होता है चार चूल्हे वाला।
हाँ वो भी आता है गाइस मतलब मैंने ये कभी एक्सपीरियंस नहीं करा था ऐसे तो इंडिया में मतलब फ्लेम वाले गैसेस ही आते थे मस्त अपना उसमें ही करते थे। सो गाइस अभी मैं करने वाली हूँ अपना स्किन केयर। हम वॉलमार्ट से उस दिन बनाना हनी क्रीम मास्क लाए थे। सो मैंने देखिए इसे ऑलरेडी ऊपर से टीयर कर रहा है अपना स्किन केयर स्टार्ट करने के लिए। ये मास्क मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है एकदम मस्त है ये फ्रेश। तो चलो अभी स्किन केयर स्टार्ट करते हैं। सो गाइस अभी फाइनली मैंने स्किन केयर कर लिया और अभी स्नैक्स टाइम भी हो गया। तो चलो स्नैक्स रेडी करते हैं।
2,000 years later.
Hello guys मैं जस्ट अभी ऑफ़िस से आया हूँ। एंड गाइज़ ऑफ़िस में आज एक मतलब इस तरीके का वाक़या हुआ है, मैं आप लोग के साथ शेयर कर रहा हूँ। एक्चुअल में मतलब जैसे मुझे एक साल से ज़्यादा हो गया है अभी घर से आए हुए इंडिया से आए हुए तो मेरे ऑफ़िस से ना एक लड़का इंडिया जा रहा है। एंड लकीली मतलब एक जो मतलब बहुत ज़्यादा इस चीज़ से मेरे को ना जोड़ने वाली और इमोशनल करने वाली बात है, मैं जिस शहर का रहने वाला हूँ एक्चुअली वो इंडिया के अंदर यूपी स्टेट में मेरठ डिस्ट्रिक्ट है, मैं वहाँ का रहने वाला हूँ। और जो मेरा वो कलीग है वो इंडिया जा रहा है, वो सेम ही मतलब मेरठ वाले जो डिस्ट्रिक्ट है वहीं का रहने वाला है। मतलब वो कह रहा है कि भाई मैं इंडिया जा रहा हूँ और कल थर्सडे की मेरी फ़्लाइट है। भाई मेरा मतलब अंदर से इतना इमोशनल हो गया मन कि यार मेरे घर जा रहा है ये बंदा और मतलब मैं क्यों नहीं जा रहा हूँ। बिल्कुल एकदम से ऐसे लगने लगा मेरे को मतलब बहुत ज़्यादा इमोशनल से हो गया उस टाइम पर। बड़ा कंट्रोल करना पड़ा अपने आप को। विन्नी, तुम लोग को मतलब अभी कैसे याद आ रहा है कि जैसे कैसे कैसे हम लोग आए थे इंडिया से, फिर कैसा फील किया था उस टाइम?
हाँ गाइस मतलब 22 आवर की फ़्लाइट थी और हमें मतलब दो फ़्लाइट पकड़नी पड़ी थी। एंड गाइस स्पेशल बात तो ये है कि वो हमारी फर्स्ट international flight थी, हम लोग कभी कंट्री के बाहर नहीं गए थे, तो ये हमारा फर्स्ट टाइम था।
एंड गाइज मेरा जो बेटा है मतलब उसके लिए तो फ़्लाइट ही फ़र्स्ट टाइम थी वो, तो मतलब बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था वो इस चीज़ के लिए कि भाई हम लोग मतलब फ़्लाइट में जा रहे हैं। एंड मीनू, तुम्हें कैसा लगा उस टाइम पर जब आ रहे थे कि मतलब एक्साइटेड थे उस टाइम?
नहीं मैं तो थक गई थी।
बहुत लंबी फ़्लाइट थी इस वजह से, है ना? हाँ अब
गाइस मेरे को तो ये क्यूरियसनेस हो रही थी कि मतलब हम लोग तो पैसेंजर थे, हम तो अपने सीट पर सो भी सकते थे, लेकिन पायलट मतलब इतने देर कैसे मैनेज करते होंगे मतलब चलाने को?
हाँ नहीं वो तो है, देखो जैसे हम लोग भी ब्रेक ले लेते हैं ना, वो भी दो लोग होते हैं। तो एक अगर मैनेज कर रहा है उसको ब्रेक लेना है तो दूसरे वाला ब्रेक ले सकता है थोड़ी बहुत देर के लिए राइट तो वो चीज़ें हो सकती हैं। सो गाइस जब हम लोग इंडिया से आए थे तो हमने बेसिकली दिल्ली वाला जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, वहाँ से अपनी फ़्लाइट बोर्ड की थी। और जो पहली फ़्लाइट थी हमारी, वो तो आई यहाँ पे कनाडा में वैंकूवर तक, वहाँ हमने अपना सारा इमिग्रेशन का प्रोसेस किया। Because वो हमारी पहली सिटी थी कनाडा में लैंड होने पर तो जब भी कभी हम मतलब ऐसे इंटरनेशनली फ़्लाइट करके आते हैं और फ़र्स्ट टाइम किसी कंट्री में लैंड करते हैं तो उस कंट्री का जो मतलब सबसे पहला एयरपोर्ट होता है, वहाँ आपको इमिग्रेशन के सारे चेक्स कराने पड़ते हैं। तो वो हमने कराए थे। फिर चूँकि आना हम लोग को था यहाँ पे एडमिंटन में, जो अल्बर्टा प्रोविंस के अंदर है तो फिर वैंकूवर है ब्रिटिश कोलंबिया में, वहाँ से हमने दूसरी फ़्लाइट ली थी। तो उस प्रोसेस में भी हम लोग का थोड़ा टाइम लगा था वैंकूवर में। एंड गाइस जब हम लोग इंडिया से आए थे तो एयर इंडिया वाली फ़्लाइट थी हम लोगों की, और उसमें तो हमें खाना मिल गया था इंडियन वाला, जिसमें मतलब हम लोगों ने पनीर वगैरह और चपाती, राइस, दाल, जो हमारे पिकल वगैरह, ये सारी चीज़ें हम लोग को मिल गई थी उसके अंदर। तो वो फ़्लाइट तो हमारी वैंकूवर तक मस्त कटी बिल्कुल। बट जब हम लोग कनाडा में आ गए वैंकूवर में और हम लोग दूसरी फ़्लाइट का वेट कर रहे थे, भाई वहाँ एयरपोर्ट में हम लोग परेशान हो गए, है ना विनी?
हाँ because वहाँ पे जो भी सारा खाना था मतलब कैफ़े वगैरह में वो सारा नॉन वेज था तो हम लोग मतलब वो नहीं खाते तो उसकी वजह से हमें मतलब मिला नहीं अपना इंडियन खाना जो बेसिकली हमारी डाइट थी।
तो यही ना गाइस कि मतलब यहाँ फ़र्स्ट इंटरनेशनल एकदम सिटी में आने के बाद में हमको वो एक्सपोजर हो गया कि यार चैलेंजेस होने वाले हैं हम लोगों को। तो बस वही क्या, फिर जैसे तैसे करके एक जगह जा करके हम लोगों ने बर्गर खाया था। और बर्गर बिल्कुल मतलब उसमें कुछ भी नहीं था, बस मतलब ब्रेड ब्रेड ही थी और थोड़ी सॉस वॉस लगी हुई जस्ट ओनली केवल इतना ही था। Because जो लोग मतलब नॉनवेज खा सकते हैं उनके लिए तो फिर अच्छे अच्छे ऑप्शंस थे वहाँ पर हर तरीके से, और लोग अलग अलग मतलब शॉप्स पे ले रहे थे चीज़ें खाने के लिए। बट हमें वेजिटेरियन वाली चीज़ में जो स्पेशली मतलब हम लोग की इंडियंस हैं उन चीज़ में तो कुछ भी नहीं था वहाँ पर। बहुत परेशान हुए थे हम लोग। गाइज हम लोग जब चले थे ना इंडिया से तो उस दिन दीपावली का दिन था, ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर का ट्वेंटी ट्वेंटी टू में हम लोग उस टाइम निकले थे। और जबकि दिवाली थी बट इतनी ज़्यादा ठंड थी नहीं इंडिया के अंदर, तो बड़े एक अच्छे मतलब हम एक वार्म से मतलब टेम्परेचर में वहाँ से निकले थे। और पूरी फ़्लाइट के अंदर भी एक अच्छा टेम्परेचर रहता ही है, तो वहाँ भी सब बढ़िया ही था। वैंकूवर में भी लैंड कर गए तो वहाँ भी सारा हम लोग एयरपोर्ट पे अंदर ही अंदर रहे। हालांकि हम लोगों ने वहाँ से अपनी जो फ़्लाइट थी वो चेंज की थी, बट फिर भी हम अंदर अंदर ही रहे मतलब मोस्टली। और जब हम लोग यहाँ एडमंटन आ गए और भैया जैसे हम लोगों ने गेट खोला ना भाई एयरपोर्ट पे बाहर आने के लिए, ओ माय गॉड इतनी ठंड वहाँ पे भाई, <laughs> एकदम से सिट्टी पिट्टी गुम हो गई हम लोगों की, है ना नहीं
बहुत ज़्यादा ठंड थी। हम लोगों ने एकदम जैकेट वगैरह निकाली सब डाली मतलब इतनी ज़्यादा फ्रीजिंग टेम्परेचर था उस टाइम।
भाई फ़र्स्ट टाइम एनकाउंटर हुआ मतलब सब बच्चों का मतलब वाइफ का कि यार इतनी ठंड यहाँ पे और थोड़ा सा हम लोग को टैक्सी को मतलब वहाँ पे अरेंज करने में टाइम लगा। उतने में तो मतलब वो जो फीलिंग वहाँ पे आई ना ठंड वाली, वो तो मतलब एकदम से बस ऐसी थी कि यार एकदम पूरे मज़े कर दिए उसने ठंड में। <laughs> उसके बाद फिर हम लोगों ने वहाँ से अपनी टैक्सी ली और फिर तो हम लोग जो होटल बुक कर रखा था होटल आए। उसके बाद तो धीरे धीरे चीज़ें मतलब सेटल होना स्टार्ट हो गई। हम चीज़ों से थोड़ा सा यूज़ टू होना स्टार्ट हो गए कि भाई हाँ यहाँ तो ऐसे ही रहना है। फिर जो जो चीज़ें मतलब कर सकते थे अपने आप को ठंड से बचाने के लिए, वो सब चीज़ें हम लोगों ने स्टार्ट करना स्टार्ट की थी। गाइज़ अभी हो गया मेरा वर्कआउट का टाइम तो मैं भी निकलता हूँ और थोड़ा सा वर्कआउट करके आता हूँ मैं। गाइज़ आज तो जो मौसम अभी हो रहा है, ये बहुत ज़्यादा क्लाउडी है। ऐसा लग रहा है कि आज स्नोफॉल हो सकती है। Because अभी जब तक क्लियर स्काई था ना तो रात में काफ़ी अच्छे स्टार्स वगैरह दिख जाते थे। बट आज ये काफ़ी ज़्यादा क्लाउडी लग रहा है तो मोस्ट प्रोबेबली आज नहीं तो कल वगैरह में लग रहा है स्नोफॉल होने वाली है अभी। एंड गाइज़ नाइट में आपको यहाँ पे बहुत कम लोग दिखेंगे सड़कों के ऊपर। अगर आप मंडे टू मतलब थर्सडे देख रहे हो, जैसे अभी मतलब मैं इस टाइम लगभग अराउंड सेवन ओ क्लॉक हो रहा है इवनिंग के। मैं अभी मतलब जैसे आ रहा था वाई एम सी ए से अपनी वर्कआउट पूरी करके तो आपको भी लग रहा होगा कि यहाँ पर कोई मतलब बहुत ज़्यादा लोग तो है नहीं। इधर भी देख लो आप, इधर ऐसे कोई ज़्यादा नहीं दिखेंगे। बट हाँ अगर यही चीज़ आप फ्राइडे और सैटरडे की इवनिंग में इस टाइम देखो, तब बहुत रश रहता है यहाँ पर। अभी तो ऐसे लगता है कि जैसे लोग बस आए अपने किसी काम से, ऑफिस से, अपने बिजनेस से, अपना सब कुछ डेली रूटीन काम पूरा करके आए, तो बस वो अपना रेस्ट करते हैं मज़े से, अपना फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करते हैं। पर जैसे ही फ्राइडे आएगा, तब यहाँ पे एकदम बहुत रौनक हो जाएगी। तब आपको बहुत लोग दिखेंगे इधर उधर मस्ती करते हुए, अपने फ्रेंड्स के साथ में, फैमिली के साथ में घूमते हुए, मतलब फुल एंजॉय करते हैं उस टाइम तो वो लोग। बट अभी बिल्कुल सुनसान जैसा है एकदम। गाइज मैं जस्ट अभी वाई एम सी ए से घर पहुँचा हूँ एंड पता है आपको, हमने एक बार नीचे दिखाया था आपको कि हमारे यहाँ पे ऐसे छोटे से ना लोकल टाइप के होते हैं, जिसमें अगर हमारे लिए कोई पोस्ट, कोई लेटर आना होता है तो वो उसी में रखे होते हैं। और कई बार जो यहाँ के कम्युनिटी के मतलब एक आर्टिकल्स होते हैं कोई न्यूज़ से रिलेटेड, वो भी उसी में ही मिलते हैं हम लोगों को। तो आज मेरा एक लेटर भी आया था और साथ में एक आर्टिकल भी है ऐसा कम्युनिटी का। मैं देखो आपको दिखाता हूँ, उसमें कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसके बारे में मतलब मैंने मल्टीपल टाइम्स अपने फैमिली मेम्बर से, अपने फ्रेंड से, अपने कलीग से मल्टीपल टाइम मैंने डिस्कस किया है। और वो चीज़ मैंने जब यहाँ के आर्टिकल में देखी तो मुझे मतलब बहुत अच्छा लगा कि मतलब how people are very much concern about their you know next generation, about their environment. देखो दिखाता हूँ मैं आपको भी। गाइज ये देखो, ये है कम्युनिटी अपडेट एक्चुअली, और इसमें यहाँ पर इन्होंने लिखा हुआ है putting a cap on pollution. और जो इसमें मुझे सबसे अच्छी चीज़ लगी गाइस, वो चीज़ थी This is about keeping our air clean and protecting future generations while building a sector that is strong and competitive. So जो चीज़ मतलब ये कहना चाह रहे हैं कि एक तो सबसे बड़ी बात है कि एयर को क्लीन रखना चाहते हैं, जो ये पॉल्यूशन के ऊपर एक कैपिंग ये लगा रहे हैं उसके बाद में, और साथ में जो मतलब उससे भी अच्छी बात ये कर रहे हैं कि protecting future generations. So guys अगर हम आज कोशिश करेंगे ना इस एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए, तो धीरे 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 ही हम मतलब वो इन्वेस्टमेंट कर पाएंगे कि हमारी जो आने वाली जनरेशन्स हैं उनको एक अच्छा क्लीन वेदर मिलेगा, क्लीन एनवायरनमेंट मिलेगा। बट अगर हमने अभी वो उस चीज़ को ध्यान नहीं दिया और ये पॉल्यूशन बढ़ता गया बढ़ता गया, तो आने में जब हमारी जनरेशन्स का मतलब एक टाइम आएगा कि वो लोग ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव ईयर्स के होंगे, जो हमारे किड्स हैं अभी, तो उनके लिए मतलब उस टाइम बहुत स्ट्रगल होगी, बहुत बहुत ज़्यादा स्ट्रगल होगी। सो गाइज मतलब ये एक रिमाइंडर है, मतलब मैंने तो हमेशा अपने जितने भी मतलब मेरे सर्कल में लोग रहे हैं, मेरे फैमिली मेम्बर्स, मेरे फ्रेंड्स, मैंने हमेशा उनके साथ में ये चीज़ें शेयर की हैं कि प्लीज़ ट्राई योर बेस्ट, जो भी आप अपने लेवल से जो छोटे छोटा कर सकते हो, हर किसी को इंडिविजुअली करना चाहिए अपने एनवायरनमेंट को सेफ रखने के लिए, एनवायरनमेंट को क्लीन रखने के लिए। तो आप लोग भी जो कर सकते हो सो गाइज प्लीज़ ज़रूर ज़रूर करना। Thank you.
So guys अभी जैसे कि पापा ने आपको पॉल्यूशन कंट्रोल के बारे में बताया था और हम लोग पहले से ही उसी चीज़ में एफर्ट कर रहे हैं। सो, जब मैं फाइव ईयर ओल्ड थी और हम लोग इंडिया गुड़गांव में रहते थे, वहाँ पे ऑलरेडी हम लोगों ने मतलब ट्रीज प्लांट कर रखे थे। तो क्या हुआ था कि पापा ने सब हमारे फैमिली एंड फ्रेंड्स को कलेक्ट करा था और उसके बाद फिर हम लोग एक पार्क में गए थे और वहाँ पर हम लोगों ने बहुत सारे ट्रीज प्लांट करे थे। सो वो एकदम मज़ेदार एक्सपीरियंस भी था, बहुत ज़्यादा मज़ा आया था ट्रीज प्लांट करने में। तो हमने सोसाइटी में एफर्ट लाने के हमने वहाँ पे प्लांट्स भी प्लांट करे थे और उसके बाद जब हम लोग गाजियाबाद शिफ्ट हुए, वहाँ पे भी हम लोगों ने एक बार सोचा कि चलो ट्रीज प्लांट करते हैं अपनी सोसाइटी में। तो हम लोगों ने सबको अपने नेबर्स को कलेक्ट करा, उसके बाद हम एक ग्रुप में वहाँ पे गए अपनी सोसाइटी में, हमने बहुत सारे ट्रीज प्लांट करे। सो तो ये आपको भी करना चाहिए, अगर आप ट्रीज प्लांट कर सकते हो तो, तो ये बहुत अच्छी चीज़ है हमारे एनवायरनमेंट के लिए।